Use earphones for best audio quality. अच्छी आवाज के लिए अपने ईयरफोन का इस्तेमाल करें।
तू गुंडा था लेकिन अपन गुंडा है, और कितना बड़ा गुंडा है इस बहन के पकोड़े ने बरोबर बताया नहीं तेरे को। अबे जा बंबई जाकर पता कर, वहां जितनी लोकल नहीं चलती ना उससे ज्यादा अपन पे केसी चलने ला है। और
आलिया 1981, हम भी वो हैं जो कभी किसी के पीछे नहीं खड़े होते, जहां खड़े हो जाते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है। दीवार 1975, मैं आज भी फेंके हुए पैसे नहीं उठाता। कालीचरण 1976, लेकिन ये मत भूलिए डीएसपी साहब कि सारा शहर मुझे लायन के नाम से जानता है। सूर्या, तुम्हारी हैसियत के जमींदार हर सुबह हमें सलाम करने हमारी हवेली पर आते रहते हैं। ये हैं बॉलीवुड के कुछ टिपिकल डायलॉग्स जो लाइफ में सबने एक दो बार तो जरूर सुने होंगे। क्या बोलती पब्लिक, मजे में? हाँ, मैं Gautam Chaudhary आज फिर आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही मजेदार वीडियो। और आज की इस video में हम बात करेंगे मूवी reviews के बारे में। और अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी है मेरी अभी तक तो मेरे चैनल पे जाके आप चेक इन कर सकते हैं। हिंदी मूवीज की बात करें तो बचपन से ही मैं बॉलीवुड का दीवाना हूं, क्योंकि बॉलीवुड के डायलॉग का जो फील है ना, मुझे तो वो किसी और डायलॉग में नहीं आता। ये मेरा अपना मानना है। लेकिन बीते कुछ सालों से हमारा बॉलीवुड हो चुका है Nepotism का शिकार। Nepotism यानी कि भाई भतीजावाद, मतलब कि अपने और अपने परिवार वालों को ही काम देना और बाहर से आए लोगों को भाव तक भी ना देना। हाल ही में सुशांत सिंह राजपूत की एक मूवी आई थी छिछोरे, जो कि एक बहुत बेहतरीन फिल्म थी। जिन्होंने नहीं देखी है देखना जरूर, पता चलेगा कि लाइफ क्या होती है, जीतना क्या होता है और हारना क्या होता है और लड़ना क्या होता है। वहीं दूसरी ओर एक मूवी थी जिसे इस दुनिया के सबसे कबाड़ इंसान करण जौहर ने बनाया था और उस टट्टी मूवी का नाम था स्टूडेंट ऑफ the year 2, जिसमें बहुत गंदी Nepotism की बू थी। छिछोरे जैसी बेहतरीन मूवी और दमदार कलाकारों के होने के बावजूद भी इस मूवी को एक भी अवार्ड नहीं मिला। वहीं स्टूडेंट ऑफ the year 2 ने तीन-तीन अवार्ड जीते। अरे इस मूवी में ऐसा था क्या? कौन सा टैलेंटेड इंसान था वो? अनन्या पांडे, टाइगर श्रॉफ या फिर वो तारा सुतारिया? हाँ, अरे नाम भी उसका अच्छे से नहीं लिया जा रहा है। और मैं ये बात दावे के साथ कहता हूं कि एक दो स्टार किड्स को छोड़कर और जितने भी स्टार किड्स हैं ना, अगर इनका फैमिली फिल्मी बैकग्राउंड ना होता ना तो मुंबई में आज इनको कोई कुत्ता भी नहीं पूछता। एक से बढ़कर एक टैलेंटेड और बढ़िया परफॉर्मेंस मुंबई की सड़कों पर काम ढूंढते हुए घूमते हैं। लेकिन इस Nepotism के चक्कर में इन लोगों को बहुत टाइम लग जाता है। और मेरे साथ भी ये चीज़ बहुत बार हो चुकी है, इस बारे में बात करेंगे किसी और दिन। अब मेन टॉपिक की बात कर लेते हैं। बॉलीवुड में आजकल दबंग 3, बागी 3, टोटल धमाल जैसी मूवीज आने लगी हैं, जिसमें ना तो सेंस है और ना ही कोई मजा। इक्की दुक्की जो अच्छी मूवीज आती हैं वो या तो Nepotism का शिकार हो जाती है या फिर सुपर डुपर फ्लॉप। लेकिन आज मैं बात करने वाला हूँ टॉलीवुड यानी कि South Movies के बारे में। ज़्यादातर लोगों की धारणा बनी हुई है कि साउथ की मूवीज में हर चीज़ ओवर दिखाते हैं, जैसे कि fight, action, car chasing scene वगैरह वगैरह। लेकिन फिलहाल कुछ दो तीन सालों से ये बातें बदल चुकी है।
दो से ढाई महीने के इस लॉकडाउन में मैंने कम से कम 300 से 400 मूवीज देखी होंगी। सब हॉलीवुड, बॉलीवुड, टॉलीवुड, पंजाबी, भोजपुरी, हरियाणवी, सब तरीके की मूवीज देख डाली। लेकिन आज दो साउथ मूवी और एक आसामी मूवी का नाम बताऊंगा जिसको देखने के बाद आपको लगेगा कि वाकई में बॉलीवुड नहीं सीधा हॉलीवुड के टक्कर की मूवीज है। मूवी को तो याद आप रखेंगे ही रखेंगे, साथ ही साथ आप मुझे भी याद करेंगे। और मेरी लिस्ट की सबसे पहली मूवी जो है उसका नाम है रत्सासन, जो मेरी वन ऑफ माय फेवरेट है, जो 2018 में आई थी, जिसे डायरेक्ट किया था राम कुमार जी ने। और यह एक तमिल मूवी है जिसे आईएमडीबी पे 8.7 की रेटिंग मिली हुई है। और खासकर ये मूवी उन लोगों को करारा जवाब देने के लिए है जो कहते हैं ना कि इंडिया में अच्छी मूवीज़ नहीं बनती या साउथ की मूवीज़ अच्छी नहीं होती। अब तक की मुझे इंडिया की सबसे बेस्ट साइकोलॉजिकल थ्रिलर सिर्फ यही मूवी लगी है, जिसे कहते हैं ना फुल पैकेज मूवी, वो है ये मूवी, जिसमें दिमाग घुमा देने वाला सस्पेंस, लाजवाब परफॉर्मेंस और बीजीएम तो वाओ। तो बस बताने का ज़्यादा फायदा नहीं है क्योंकि फिर स्पॉइलर आ जाएगा। यूट्यूब पे हिंदी में अवेलेबल है, बस जाके देख डालो। और ये मूवी मैं गारंटी के साथ आप लोगों को एक बात बोलता हूँ कि ऐसी छाप छोड़ेगी आपके दिमाग पे कि दो तीन दिन तक का मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप इस मूवी को अपने दिमाग से निकाल नहीं पाओगे। और वहीं दूसरी मूवी के बारे में बात करूँ तो उसका नाम है विक्रम वेधा, जो 2017 में आई थी और जिसे डायरेक्ट किया था पुष्कर जी और गायत्री जी ने। यह भी एक तमिल मूवी है और इसे भी आईएमडीबी पे 8.7 की रेटिंग मिली हुई है। विजय सेतुपति और आर माधवन इस मूवी में मुख्य भूमिका में है। और इस मूवी में विक्रम यानी कि आर माधवन पुलिस में है और वेदा यानी कि विजय सेतुपति एक गुंडे का रोल प्ले करता है। इस पकड़ा पकड़ी में जब वेदा विक्रम को सरेंडर करता है तो उसको एक कहानी सुनाता है और उसकी पूरी लाइफ उलट पलट कर देता है। बस शुरू की पाँच से दस मिनट की ये मूवी देख लो, उसके बाद ढाई घंटे तक आप इस मूवी से निकल नहीं पाओगे। ये बात तो मैं बिल्कुल गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। यूट्यूब पे हिंदी में अवेलेबल है, मस्ट वॉच बाई लोग। तीसरी और लास्ट मूवी के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ये मेरी लाइफ की अब तक की मुझे सबसे बेस्ट मूवी लगी है। मूवी का नाम है आमिस, जो 2019 में आई थी, जिसे डायरेक्ट किया था भास्कर हजारिका जी ने और इसे आईएमडीबी पर 8.2 की रेटिंग मिली हुई है। आमिस का मतलब होता है मांसाहारी और यह एक असमिया लैंग्वेज की मूवी है। फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे अलग-अलग खाना खाने के शौकीन लोग अपना अपना शौक पूरा करने के लिए किस हद तक जा सकते हैं। जानवर का मांस हो या इंसान का मांस हो, वो कुछ भी खाने लगते हैं। फिल्म का स्क्रीन प्ले बहुत लाजवाब है कि खोए बिना आप रह नहीं पाएंगे, लेकिन मूवी शुरू से लेके एंड तक का बहुत स्लो है। बहुत ही पेशेंस के साथ ये मूवी आप लोगों को देखनी पड़ेगी। और ये मूवी आपको मिलेगी मूवी सेंटर नाम की एक वेबसाइट पे, लेकिन मैंने तो यूट्यूब पे देख ली थी, लेकिन शायद अब नहीं है। चेक कर लेना, अगर मिल जाए तो अच्छी बात है और नहीं मिली तो मूवी सेंटर जिंदाबाद। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में होंगी फेस टू फेस मुलाकात। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, ब्रेक यानी कि तीन से चार दिन का। तब तक सब्सक्राइब अगर नहीं किया है मेरे इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर दो, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दो, शेयर भी कर देना इस वीडियो को और लाइक तो बनता है boss. Till then take care guys, keep dreaming and keep smiling. सपने देखते रहने का।